लोग हैं। वीरेंद्र जी, अब तय हो गया है कि मल्लिकार्जुन खड़गे, अशोक गहलोत नहीं, शशि थरूर नहीं, दिग्विजय सिंह नहीं और कोई नहीं, सिर्फ खड़गे कांग्रेस के अध्यक्ष होने जा रहे हैं। क्या आपको लगता है कि वो कांग्रेस को बीजेपी के सामने अच्छा मुकाबला दे पाएंगे?
देखिए, खड़गे से पहले बात आती है कि जो लोग सियासत में वफादारी की बात करते हैं उन्होंने देख लिया कि दगाबाजी क्या चीज़ है, और सियासत में दगाबाजी अब एक आम चलन बन गया है। पुश्तों की वफादारी को मिनटों में कैसे ख़त्म किया अशोक गहलोत ने, ये पूरी कांग्रेस की कितनी फजीहत कराई, कितनी बेइज्जती हुई राजस्थान के एक मुख्यमंत्री ने, वो लोगों ने अब देखा। कांग्रेस को मजबूरी में अपने नए अध्यक्ष की ओर जाना पड़ा, नहीं तो अशोक गहलोत अध्यक्ष बन जाते। उनके ऊपर बड़ा अंधा विश्वास था कांग्रेस का कि वो बड़े वफादार हैं। अब वफादारी एक पद की खातिर उन्होंने किस तरह ठोकर मारी और राष्ट्रीय नेतृत्व को किस तरह से असहज किया, ये लोग देख सकते हैं। ये, ये हाल के दिनों में दूसरा मौका है। इससे पहले गुलाम नबी आज़ाद ने तमाम सारे दर्द बयां किए थे कांग्रेस को लेकर, राहुल गांधी को लेकर, और जाकर अपनी एक नई पार्टी बनाई। दूसरा दगा अब अशोक गहलोत के रूप में आया सामने। तो जिसको आप 40 साल 50 साल पाले पोसे और आखिरी में आपको वो लात मार के आगे बढ़ जाए, ये कांग्रेस के दुर्दिन है या कांग्रेस का ये चरित्र है, या संकट काल में जो कहा जाता है कि जब नाव डूबती है तो चूहे सबसे पहले कूदकर भागते हैं, ये उसका संकेत है। कांग्रेस के सामने संकट बीजेपी से लड़ने का तो है, लेकिन उससे ज्यादा उसको अपने भीतर के नेताओं से भी लड़ने का है। आप देखिए कि ये तो मल्लिकार्जुन खड़गे जैसे लोग अभी भी कांग्रेस में हैं जो त्वरित विकल्प बनकर उभरे। हालांकि वो हिंदी पर उतनी अच्छी पकड़ नहीं रखते, ना वो हिंदी भाषी राज्य से आते हैं, आपने बताया। उनकी जगह अगर दिग्विजय सिंह भी अध्यक्ष बनते तो वो तगड़ा मुकाबला देते बीजेपी को। कोई मामूली आदमी नहीं है वो। दिग्विजय सिंह भी कांग्रेस के बढ़िया उम्मीदवार होते, लेकिन चूंकि खड़गे दलित समाज से भी आते हैं, हालांकि उत्तर भारत में यूपी, बिहार, बंगाल, उड़ीसा, झारखंड, यहाँ ज़्यादा उनका प्रभाव नहीं है, लेकिन चेहरा तो एक दलित समाज का है वो। उसके लिए अब यह कहा जा सकता है भाई कि वो दलित कांग्रेस के साथ वो जोड़ने की कोशिश करेंगे। उत्तर भारत में कोई प्रभाव भले न पड़े, कांग्रेस देखिए इसलिए अध्यक्ष आज नहीं चुन रही है कि उसको कोई चमत्कार करना है। कांग्रेस को आज पहले वफादार आदमी की जरूरत है, बाद में उसका जनाधार देखा जाएगा। पहले तो घर तो बचा रहे, पता लगा जिसको नाम पार्टी करो और पार्टियां लेके भाग जाए।
कल को बीजेपी में विलय कर दे अध्यक्ष, उनका कोई भरोसा है? तो ये तो बड़ी बात है कि बीजेपी में न जाएंगे। बीजेपी तो कहती है कि माँ ने अध्यक्ष इस्तीफा दिया तो बेटा अध्यक्ष बन गया, बेटे ने इस्तीफा दिया तो फिर माँ अध्यक्ष बन गई। ये चमचे क्या करेंगे? बीजेपी तो बड़ी आलोचना करती है आज, लेकिन बीजेपी के सामने कांग्रेस ने कहा कि मामला बराबरी का है, गैर गांधी परिवार का कोई व्यक्ति, उसके बाहर का भी व्यक्ति अब पार्टी का अध्यक्ष बन सकता है। देखिए, उत्तर प्रदेश में कांग्रेस कह लीजिए आप आईसीयू में है, एकदम खत्म है, लेटी हुई है। खड़गे के अध्यक्ष बनने से यूपी पे कोई प्रभाव पड़ेगा, इसको लेकर बहुत कोई उत्साह न दिखाए। जब कांग्रेस के पास न संगठन है, न वोट है, न कार्यकर्ता है, तो कांग्रेस कहां से आएगी? कांग्रेस एकदम मरी हुई है। अब भगवान शंकर कोई आशीर्वाद दे दें आके तो पुनर्जीवित हो जाए भले, अन्यथा कांग्रेस का अब जिंदा होना उत्तर प्रदेश में बहुत मुश्किल लगता है।
जी,
अब बात आती है कि गहलोत ने कांग्रेस को बड़ा नुकसान कर दिया। गहलोत से निपटेगी कांग्रेस ऐसा लगता है। वो भले बंद कमरे में माफी मांगे हैं, लेकिन पहले पार्टी वाला मामला निपट जाए फिर गहलोत से निपटेंगे। एक साल से ज्यादा कभी सरकार है। देखिए, सबसे अच्छी बात यह है कि मल्लिकार्जुन खड़गे का वो लोग भी समर्थन कर रहे हैं जो जी ट्वेंटी थ्री में चले गए थे, वो लोग भी हैं उनके साथ। हालांकि 80 साल के हैं खड़गे, वो कितना लड़ेंगे कितना चलेंगे ये अलग बात है, लेकिन कांग्रेस एक अपने वफादार आदमी को अध्यक्ष बनाने में कामयाब रही है। बिहार, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, झारखंड, उड़ीसा, बंगाल, यहाँ सब के लिए एक हिंदी भाषी तेज तर्रार अध्यक्ष चाहिए था, वो नहीं मिल पाया, उसका मलाल कांग्रेस को रहेगा। लेकिन आज अगर किसी दलित को बीजेपी अध्यक्ष बनाती तो कहती ये मास्टर स्ट्रोक है हमारा, और खड़गे के नाम पे कांग्रेस वैसे दबी सहमी है, क्यों तरह बना ले जाओ चुपचाप, मास्टर स्ट्रोक तो बाद में देखा जाएगा। देखिए कितनी अंतर है मनोबल का, डर का, ये जो चल रहा है माहौल।
अच्छा, सारा खेल ना मनोबल का होता है, जिसका मनोबल ऊंचा है ना वो बड़ा से बड़ा युद्ध जीत लेता है।
राहुल गांधी, राहुल गांधी तो यात्रा पे निकले हैं, यात्रा करें। ब्रजेश जी, असल में जब घर में आग लगी हो तो घी तो कोई फेंकेगा नहीं कि और तेज पकड़ ले लपट, पानी फेंकने की कोशिश होती है। तो कांग्रेस अब खाली पानी से किसी तरह बुझा रही है मामले को, इससे ज्यादा और उसमें दम बचा नहीं है।
हम्म जी
बहरहाल कहा गया है कि बुलंदी देर तलक की सख्त के हिस्से में रहती है, बहुत ऊंची इमारत हर घड़ी खतरे में रहती है, ये कहा गया है।
जी वीरेंद्र जी कंक्लूड करें। जी
लेकिन कांग्रेस में ऐसे नेता हैं जो तमाम बुनियाद के पत्थर हैं, जिनकी पहचान नहीं हो पाई, जिनके दम पर यह इमारत खड़ी रही। अब कांग्रेस में वो लोगों को आगे आने का मौका मिला है। ब्रजेश जी, गहलोत तो गए, अब खड़गे आ गए, दिग्विजय सिंह भी आ गए थे रास्ते में, लेकिन वो रुक गए।
हम्म।
तो एक साहित्यकार ने लिखा है, चार लाइन में समझिएगा, कि मशहूर वो हुए जो कभी काबिल न थे, और तो और कमबख्त मंजिल उनको मिली जो कभी रेस में शामिल न थे।
बहुत शुक्रिया वीरेंद्र जी आपका, बहुत बहुत धन्यवाद। उमाशंकर पांडे को लाया जाए।